Hello friends, welcome to my YouTube channel we are technical. Please subscribe this channel for more technical updates and press bell icon for more notifications. Thank you. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो होने वाला है HP smart tank 520, 525, 580 और 585 के लिए। अगर ज़ीरो रोटेट हो रहा है स्क्रीन पे कंटिन्यूसली या फिर सारी लाइटें ब्लिंक हो रही है, तो इस तरह के इशू को कैसे रिजॉल्व करेंगे, चलिए इस वीडियो में हम आपको मैं आपको दिखाता हूँ, प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। मेरे पास दो यूनिट हैं, दोनों में अलग-अलग इश्यूज़ हैं, तो मैं आपको ये प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। पहले में सारी लाइटें ब्लिंक हो रही हैं, दूसरे में ज़ीरो रोटेट हो रहा है कंटिन्यूसली। चलिए सिम्टम चेक करते हैं। पहला है HP smart tank 580 और इसमें क्या सिम्टम है दिखाता हूँ मैं आपको। इसमें क्या दिक्कत आ रही है कि ये मशीन रेडी पे तो आ रही है, पर जैसे ही इसका ये वाईफाई राउटर पे कनेक्ट कर रहा है प्रिंटर, तब सारी लाइटें ब्लिंक कर रही हैं। तो देखिए मशीन अभी रेडी पे आ गई है। हम चाहे तो फ़ोटोकॉपी वगैरह ट्राई कर सकते हैं, वो सब चलेगा। लेकिन जैसे ही ये वाईफाई पे कनेक्ट होगा, अभी ब्लिंक कर रहा है तो मतलब सर्च कर रहा है, और स्टेबल हो जाएगा तो मतलब कनेक्ट हो गया। तो जैसे ही अभी वाईफाई पे कनेक्ट हुआ, सारी लाइटें ब्लिंक करना स्टार्ट कर गई हैं। और इस केस में आपका कोई भी बटन पावर बटन को छोड़ के काम नहीं करेगा। ये दूसरा प्रिंटर है, सेम मॉडल, और इसमें इशू अलग है, इसमें ज़ीरो कंटिन्यूसली रोटेट हो रहा है। अब बात करते हैं सिम्टम के बारे में कि ये ऐसा क्यों हुआ है, क्या रीज़न रहा है। तो अगर आपने देखिए इस प्रिंटर में क्या है, इंक सेंसर लगे हुए हैं, जो टैंक है इसका उस पर सेंसर लगे हुए हैं। पहले क्या है, इंस्टॉलेशन के टाइम पे अगर आपने बंद मशीन में ही, पावर ऑफ मशीन में ही अगर आपने इंक डाल दी तो ये आपको, ये प्रॉब्लम आपको ज़ीरो रोटेशन वाली जो है ये प्रॉब्लम आपको आ सकती है। और जो all light blink वाला इशू है ये आपको आ, अगर राउटर के साथ कंपेटिबिलिटी नहीं बन रही है तो ये इशू आ सकता है। तो दोनों को ही हम आज रिजॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना आप, उसके बाद ही एक्टिविटी आप स्टार्ट करना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं इसमें बताऊंगा आपको, कोई भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है। तो सबसे पहले all light blink वाले में इस पर चेक करके देखते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि इसका वाईफाई बंद हो जाए।
तो चलिए ट्राई करते हैं। मैंने इसका वाईफाई बटन दबा के रखा, कैंसिल हाईलाइट हो गया, कैंसिल कर देता हूँ। मैं ट्राई कर रहा हूँ कि जैसे ही ये पावर ऑन हो और रेडी पे आए, वाईफाई लाइट ब्लिंक करे तो मैं इसका वाईफाई बंद कर दूँ, ताकि इसमें सारी लाइटें ब्लिंक वाला इशू नहीं आएगा। फिर मैं इसका फर्मवेयर अपडेट कर दूंगा, क्योंकि फर्मवेयर अपडेट ही इसका एक सोल्यूशन है। और जब तक ये रेडी पे नहीं आएगा आप फर्मवेयर अपडेट नहीं कर सकते। एरर मोड पे मशीन का फर्मवेयर अपडेट नहीं होगा। इसमें जो है देखिए, अभी मैं फ़ोटोकॉपी करके आपको दिखाता हूँ। ये मशीन रेडी पे आ गया है, फ़ोटोकॉपी मैंने किया, हो गया। अभी इसका फर्मवेयर कैसे अपडेट करेंगे, चलिए इस मशीन में वाईफाई बंद हो गया था तो support dot H P dot com पे जाना है आपको, सॉफ्टवेयर एंड ड्राइवर्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आपके प्रिंटर का नाम डालना है या प्रोडक्ट नंबर डालना है। जैसे ये 580 है तो HP smart tank 580 ये आ गया प्रिंटर, ठीक है। विंडोज़ ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो गया कौन सा वर्जन है। तो नीचे प्रिंटर फर्मवेयर, इसको आपको कर लेना है डाउनलोड, ठीक है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। ये फर्मवेयर है, इसको आप अपडेट करेंगे और अपडेट करने के बाद वा, वापस वाईफाई पे डालेंगे तो आपका जो सारी लाइटें ब्लिंक वाला इशू है वो रिजॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा इसको। और ये क्या-क्या फिक्स करेगा, देखिए कोई भी फर्मवेयर क्या-क्या फिक्स करता है उस उसका यहाँ पे मेंशन भी होता है। अगर आप यहाँ पे एक ऑप्शन होता है फिक्स एंड इन्हेंसमेंट्स, इसमें जाएंगे तो यहाँ पे ये बता रहा है कि ये क्या फिक्स करेगा। यहाँ पे इसमें लिखा हुआ है support WeChat cloud printer feature और improves firmware update, error handling, security fix. तो इसमें ये तीनों चीज़ें अपडेट है, तीनों चीज़ों का अपडेट है इसमें। चलिए फर्मवेयर डाउनलोड हो गया है। अब इसको double run as administrator करना है, आपको ध्यान रखना है जो फर्मवेयर है उसको आपको एडमिनिस्ट्रेटर मोड पे ही चलाना है। तो इसको राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, इससे आपको रन करना है। जैसे ही रन करेंगे ये पॉपअप खुल जाएगा। और ये मैंने थोड़ा सा वीडियो स्किप किया है, वीडियो मेरा स्किप हो गया, तो ये आपको इस तरह से मैसेज आ जाएगा बाद में। पॉपअप खुलेगा, पॉपअप में आपको प्रिंटर आपका दिखा देगा, यूएसबी से कनेक्ट करना है उस टाइम पे, ध्यान रहे आपको यूएसबी से कनेक्ट करके, और नीचे अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, आपको अपडेट पे क्लिक करना है, आपको वेट करना है। आप बेशक आपके 10 मिनट लग जाएं उसमें, तो वो चलता ही रहेगा प्रोसीजर, जब तक या तो वो अपडेट ना हो और या वो कैंसिल ना हो, ऑटोमेटिक फेल ना हो, तब तक आपको वेट करना। 90% चांस है कि आपका अपडेट हो जाएगा, और अगर अपडेट नहीं होगा तो उसको अपने आप ही फेल होने दें, आप वेट करें। अगर वो फेल हो जाता है तो एक लास्ट अल्टरनेट सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा, उससे आपका 100% सॉल्यूशन हो जाएगा, क्योंकि इसका फर्मवेयर ऐसे ही यूएसबी से अपडेट हो गया है। तो अभी मैंने इसको ऑन किया और इसका वाईफाई ऑन कर दिया। देखिए ये वाईफाई से कनेक्ट हो गया, लेकिन इसमें वो लाइटें ब्लिंक वाला इशू नहीं आया जो कि वाईफाई पे जाने के बाद आता था। अभी मैंने सिस्टम से इसका एक रिपोर्ट निकालने की कमांड दे दी है, तो, तो ये मशीन रिजॉल्व हो गया है। ये वाला मशीन का इशू जो है वो रिजॉल्व हो गया है। अगर आपका फर्मवेयर फेल हो जाता है, अब आते हैं सेकंड उस पर, आपका फर्मवेयर आपने किया और वो फेल दिखा गया वहाँ पे। फेल दिखाने के बाद आप क्या करेंगे उसका अभी मैं आपको बताता हूँ। और इसको आप वाईफाई से भी अपडेट कर सकते हैं। अगर आपका वाईफाई पे कनेक्ट होने के बाद 10-15 मिनट बाद इशू आ रहा है या कभी-कभी इशू आ रहा है, तो वाईफाई पे भी वो इसका वेब पेज खोल के आप अपडेट कर सकते हैं। उसका वीडियो मैंने एक बनाया था, आप मेरे उस पे चैनल पे जाके एक HP smart tank 580 का अनबॉक्सिंग इंस्टॉलेशन है, उसमें मैंने ये बताया हुआ है कि वाईफाई से इसका कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो फर्मवेयर आप, अ, तीन तरह से कर सकते हैं, वाईफाई के थ्रू, दूसरा यूएसबी के थ्रू और तीसरा फ्लैश कर सकते हैं फर्मवेयर को। तो अभी देखिए प्रिंटिंग स्टार्ट हो गया है, तो ये मशीन आपका रिजोल्व हो गया। आप दूसरे तरीके अब आते हैं अल्टरनेट ऑप्शन, जो मैंने बोला था कि अगर आपका फर्मवेयर फेल हो जाए यूएसबी के थ्रू तो आपको क्या करना है, कैंसल और ब्लैक कॉपी बटन दबा के रखना है और मशीन को ऑन कर देना है, स्क्रीन पे एफ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद लैपटॉप से आपको प्रिंटर को कनेक्ट करना है और 20 सेकंड तक आपको वेट करना है। 20 सेकंड तक वेट करने के बाद ये एक अलग से फाइल है, Flash File वायरलेस मॉडल के लिए ये आपको रन करनी है। अभी मैं जो प्रोसीजर बता रहा हूँ वो 520 सीरीज़ और 580 सीरीज़ दोनों पे ही काम करेगी, बट फाइलें अलग-अलग हैं। दोनों फाइलों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। तो ये फाइल मैंने रन कर दी है।
रन करने के बाद ये आपका इस तरह से पॉपअप आ जाएगा। ये पीछे सिस्टम एरर जो दिखा रहा है इसको भूल जाइए, ये वेब पेज नहीं खुल रहा था इसका। तो ये ऐसे खुलेगा और फाइल डाउनलोड कंप्लीट दिखा जाएगा आपका, और फर्मवेयर की जो ये फ्लैश फाइल है ये आपके प्रिंटर में चली जाएगी। अब ज़रूरी इन्फॉर्मेशन ये है कि ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपका all light blink वाला इशू रिजॉल्व ना हो यूएसबी केबल के थ्रू फर्मवेयर अपडेट जो मैंने बताया था प्रोसीजर, उससे अपडेट मान लो नहीं हुआ, आपका फेल हो गया, जो मैंने बोला था कि आपको अल्टरनेट ऑप्शन में बताऊंगा, तो ये वो अल्टरनेट ऑप्शन है। या फिर अगर आपके प्रिंटर में HP smart tank 520 में या 525 में, 585 या 580 में रेस ट्रैक का इशू है, ज़ीरो कंटिन्यूसली स्क्रीन पे रोटेट हो रहा है, तो उस केस में यूएसबी से तो फर्मवेयर अपडेट होगा नहीं आपका, तो ये वो प्रोसीजर है जिससे आपका फर्मवेयर अपडेट होगा। तो साइट से जो फर्मवेयर आपको मिलेगा, डाउनलोड आप करोगे, वो तभी अपडेट होगा प्रिंटर के अंदर, प्रिंटर में अब तभी अपडेट होगा जब आपकी मशीन रेडी मोड पे होगी। तो जब ज़ीरो घूमेगा या लाइटें सारी ब्लिंक करेंगी, उस केस में आपका ये ही एक फर्मवेयर है जो मैं अभी जो प्रोसीजर बता रहा हूँ, यही अपडेट होगा। <clears throat> तो इसको अपडेट करने का प्रोसीजर क्या रहेगा, ध्यान रहे दोनों फाइल अलग-अलग होंगी। 520 सीरीज़ जो कि नॉन वायरलेस है, जिसमें कि आपका सीरीज़ में आता है 520 और 525, उसके लिए अलग फाइल है। और जो 580 सीरीज़ है जिसमें कि 580 और 585 मॉडल आता है, उसके लिए अलग फाइल है। तो दोनों फाइलों का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। आप वायरलेस वाली फाइल वायरलेस वाले मॉडल में ही डालें और नॉन वायरलेस की नॉन वायरलेस में। और फ्लैश मोड पे जाने के बाद ही ये फाइलें चलेंगी, ध्यान रहे। तो फ्लैश मोड कैसे आएगा, 580, 585 सीरीज़ में कैंसल और ब्लैक कॉपी बटन आपको प्रेस करके रखना है, फिर पावर ऑन करना है, और सेम प्रोसीजर 520 और 525 में रहेगा। कैंसल और ब्लैक कॉपी बटन आपको दबा के रखना है, फिर मशीन को ऑन करना है। इसका एक स्टेप बाय स्टेप जो आ, फाइल है, स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको करना है, वो एक मैं डॉक्यूमेंट फाइल आप डिस्क्रिप्शन में ही डाल दूंगा, आप उसको स्टेप बाय स्टेप रीड करके भी कर सकते हैं। देखिए अभी रेस ट्रैक का जो इशू था, ज़ीरो जो रोटेट हो रहा था हमारे प्रिंटर पे, इस प्रिंटर पे, वो रिजोल्व हो गया है क्योंकि इसका फर्मवेयर जो है वो फ्लैश हो गया है। अब मैं इसका इंफॉर्मेशन बटन निकालता हूँ।
सॉरी इंफॉर्मेशन रिपोर्ट निकालता हूँ। आई बटन प्रेस करके रखना है, रिज्यूम एक बार दबाना है, तो इसके इन इंफॉर्मेशन जो पेज होगा, इसका जो कॉन्फ़िगरेशन पेज होगा, उस पर इसका फर्मवेयर वर्जन लिखा रहता है, वो आपको अपडेटेड मिलेगा। तो ये दो तरीके हैं आपके फर्मवेयर अपडेट करने, लेकिन सॉल्यूशन यही रहेगा फाइव ट्वेंटी और फाइव एट्टी सीरीज़ में कि ज़ीरो रोटेशन और ऑल लाइट ब्लिंक्स में फर्मवेयर अपडेट ही सॉल्यूशन है। और फर्मवेयर तभी अपडेट होगा जब मशीन रेडी पे होगा। रेडी पे जो मशीनें नहीं आ रही हैं उनके लिए ये प्रोसीजर है जो मैंने अभी बताया, फ्लैश करना। ये इसका स्टेटस रिपोर्ट निकल गया है, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ। फर्मवेयर वाला सेक्शन है सेवन नंबर पे, देखिए आप two three zero nine D R, ये इसका लेटेस्ट फर्मवेयर है, ये अपडेट हो गया है। प्रॉब्लम भी हमारा रिजोल्व हो गया है। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना प्रॉब्लम रिजोल्व होने के बारे में। और जिसको कोई डाउट है वो मुझसे पूछ सकता है। और इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.